हेलो दोस्तों, मेरा नाम है maqsood और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल techie help tips. आज हम देखेंगे कि filmora 9 में आप किस तरीके से Green Screen का इस्तेमाल करते हैं और तो किस तरीके से Green Screen वर्क करती है और क्या सेटिंग्स होती हैं, कैसे आपको उस सेटिंग को मैनेज करना है, वो सारी चीज़ें हम filmora 9 में आप देखेंगे। तो आप देख सकते हैं आपके सामने filmora की स्क्रीन खुल गई है और अब यहाँ पे मैं लेता हूँ एक नया प्रोजेक्ट। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे आपसे क्या मांग रहा है, इंपोर्ट फाइल का। तो मैं क्लिक करूंगा इंपोर्ट फाइल पे और जहाँ पे मैंने वो फाइल रखी हुई है वहाँ से मैं इस मीडिया लाइब्रेरी में वो फाइलें लाऊंगा। तो ये आप देख सकते हैं कि मेरी ये फाइल है, चार फाइलें हैं, दो Green Screen की हैं, दो नॉर्मल इफेक्ट हैं। तो ये चारों फाइलें मैं यहाँ पे ला लेता हूँ। इस परफॉर्मेंस को मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। अब यहाँ देख सकते हैं कि मेरी दो स्क्रीन की फाइल है, दो और मेरी फाइल है, वो कौन सी है, वो नॉर्मल फाइल है। तो चलिए आइए वन बाय वन वो चीज़ों को रख लेते हैं। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि एक टाइगर है, एक टाइगर की Green Screen है, उसको मैं यहाँ पे नीचे ला के ड्रैग कर लेता हूँ और आप देखते हैं कि यहाँ पे आपको दिख जाता है Green Screen. अब मैं इस पर राइट क्लिक करूंगा। आप यहाँ देख सकते हैं एक ऑप्शन दिखता है Green Screen का, आप यहाँ से भी कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे इस आइकन पे भी क्लिक करेंगे तब भी आपको Green Screen का वो मेनू आपके सामने खुल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब आपको क्या करना है, आपको इस जो आपको यहाँ पे दिख रहा है ड्रॉप, इस ड्रॉप पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे पिन कर देना है। क्या करना है, इस पे डबल क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करके इसको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप देखते हैं मैं यहाँ सिलेक्ट करता हूँ तो क्या होता है, ड्रॉप लिख के, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मेरी वो इमेज आ जाती है, मेरी वो वीडियो आ जाती है जो वीडियो को मैंने यहाँ पे कर रखा है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ें आपको दिखाई पड़ रही हैं, ऑफसेट है, टॉलरेंस है, एज थिकनेस है। अगर आप एज थिकनेस यहाँ बढ़ाना चाहते हैं तो आप देखेंगे जब आप एज थिकनेस को आप बढ़ाएंगे तो आपको यहाँ पे कुछ इफेक्ट नज़र आएगा। और अब अगर आप ऑफसेट को अगर बढ़ाएंगे तो आप देखेंगे कि ऑफसेट को बढ़ाने के बाद आपका जो ये है ये काफ़ी ज़्यादा क्लियर हो जाता है, क्रिस्टल हो जाता है। एज फेदर को भी आप बढ़ाना चाहते हैं तो आप बढ़ा सकते हैं। अब आप देखिए मैं इसको प्ले करता हूँ आपके सामने। अब अगर आप इसको और कुछ भी करना चाहते हैं इसमें चेंजेस, तो आपको मैं दिखाता हूँ। इस पर डबल क्लिक आप करें, यहाँ पे आप इसको अगर कुछ थोड़ा सा बढ़ाना चाहते हैं, कम करना चाहते हैं तो इसको कर सकते हैं। और एक चीज़ और, अगर मैं इस पर डबल क्लिक करूं तो आप देखेंगे कि इसको मैं छोटा बड़ा यहाँ पे कर सकता हूँ, जो भी साइज़ का मैं करना चाहूँ वो साइज़ का कर सकता हूँ, बड़ा करना चाहूँ बड़ा कर सकता हूँ, इसको मैं थोड़ा नीचे करना चाहूँ तो थोड़ा नीचे भी कर सकता हूँ। अब हम देखते हैं इसको प्ले करके।
तो आप देख रहे हैं यहाँ पे कट रहा है। तो आप इसको कैसे मैनेज करेंगे? इसको मैनेज करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे इस तरीके से हम करेंगे। आप देखते हैं क्या होता है। अब आते हैं दूसरी वाली हम विंडो पे। हमारी दूसरी है एरोप्लेन की एक विंडो है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, मैं एग्जाम्पल के तौर पे वही चीज़ दिखाऊंगा आपको। इस पे क्लिक करेंगे, इस आपको ड्रॉप पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो आप देखते हैं जैसे Green screen दिखाता है, जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं वो आपका ड्रॉप करने के बाद आपका हट जाता है। अब आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे इसको क्लिक किया। अब देखते हैं क्या होता है यहाँ पे। अभी हम कुछ सेटिंग नहीं करेंगे इसमें, पहले देखेंगे इसको। अब एक बार इसको हम सेटिंग के थोड़ा देख लेते हैं। इसके इसके सेटिंग में आते हैं। यहाँ पे देखिए आपकी ऑफसेट अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो ऑफसेट, जैसे ही आप ऑफसेट को बढ़ाते हैं आप देख रहे हैं क्या होता है कि जो आपका थिकनेस है वो ऑफसेट के अकॉर्डिंग थोड़ी सी काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट हो जाती है। अगर टॉलरेंस थोड़ा बढ़ाना चाहते हैं टॉलरेंस बढ़ा सकते हैं, थिकनेस को कम करना चाहते हैं तो कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा भी आप करना चाहें। फिदर को भी देख सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम देखते हैं फाइनल मूवमेंट। अब हम इसको एक्सपोर्ट करेंगे और उसके बाद फाइनल हम रिव्यू देखेंगे अपने वीडियो में। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, और अगर आप मेरे एक नए व्यूअर हैं अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें।